हेलो जी नमस्ते, chhattisgarh rojgar news में आपका स्वागत है। मैं हूं विजय चौहान और आपके लिए लेकर के आ गए हैं एक नई भर्ती। केंद्रीय विद्यालय धमतरी के अंतर्गत यहां पर एक नई भर्ती के लिए notification जारी किया गया है। बता दें notification में दो विद्यालयों के बारे में यहां पर जानकारी दी गई है। केंद्रीय विद्यालय के अंतर्गत यहां पर शैक्षणिक सत्र 2023 और 2024 के लिए अंशकालीन संविदा शिक्षकों की यहां पर भर्तियां की जाएंगी। अंशकालीन संविदा शिक्षकों की जो भी भर्ती होगी वॉक इन इंटरव्यू के माध्यम से यहां पर की जाएगी, जिसके लिए आप वॉक इन इंटरव्यू में उपस्थित होकर के आवेदन प्रस्तुत कर पाएंगे। बता दें यहाँ पर जो भी notification जारी किया गया है, केंद्रीय विद्यालय धमतरी और केंद्रीय विद्यालय कुरुद दोनों विद्यालयों के लिए जो है शैक्षणिक सत्र 2023 और 2024 के लिए अंशकालीन संविदा शिक्षकों की भर्ती की जाएगी। जो भी भर्ती होगी यहाँ पर वॉक इन इंटरव्यू के माध्यम से की जाएगी, जिसके लिए वॉक इन इंटरव्यू का जो है आयोजन किया जाएगा। सबसे पहले जो वॉक इन इंटरव्यू का जो आयोजन है किया जाएगा यहाँ पर 2 मार्च 2023 दिन गुरुवार को यहाँ पर किया जाएगा, जिसमें पीजीटी पोस्ट ग्रेजुएट टीचर और टीजीटी ट्रेंड ग्रेजुएट टीचरों की भर्तियां यहाँ पर की जाएंगी। पीजीटी के अंतर्गत यहाँ पर अंग्रेजी, हिंदी, गणित, भौतिकी, रसायन, जीव विज्ञान सब्जेक्ट के लिए भर्तियां की जाएंगी। वहीं टीजीटी के अंतर्गत अंग्रेजी, हिंदी, गणित, विज्ञान, सामाजिक विज्ञान और संस्कृत विषय के लिए यहाँ पर की जाएंगी। 2 मार्च 2023 दिन गुरुवार को टीजीटी और पीजीटी शिक्षकों की भर्ती की जाएगी। वहीं अगली जो है यहाँ पर वॉक इन इंटरव्यू की डेट बताई गई है 5 मार्च 2023 दिन रविवार को यहाँ पर पीआरटी, महिला नर्स, खेल प्रशिक्षक अर्थात स्पोर्ट कोच की भर्ती की जाएगी, कंप्यूटर अनुदेशक की भर्ती की जाएगी, स्पेशल एजुकेटर की भर्ती यहाँ पर की जाएगी। 5/3/2023 अर्थात 5 मार्च 2023 रविवार को जो भी यहाँ पर वॉक इन इंटरव्यू का जो आयोजन किया जाएगा उसमें केवल धमतरी विद्यालय के लिए जो है यहाँ पर भर्तियां की जाएंगी। तो जो भी इच्छुक और पात्र उम्मीदवार हैं जो इन भर्ती प्रक्रिया का लाभ उठाना चाहते हैं, 2 मार्च और 5 मार्च को आयोजित होने वाले वॉक इंटरव्यू में उपस्थित होकर के इस भर्ती प्रक्रिया का लाभ उठा सकते हैं। बात करें पदों के विवरणों के बारे में, तो जितने भी पोस्ट ग्रेजुएट टीचरों की यहाँ पर जो भी भर्ती की जाएगी उसके लिए बता दें क्वालिफिकेशन के बारे में, तो आपके पास मास्टर की डिग्री होनी चाहिए। यहाँ पर बताया गया है कि 50% अंकों के साथ मास्टर की डिग्री और 50% अंक होने चाहिए। साथ ही साथ यहाँ पर बताया गया है कि बीएड की आपके पास डिग्री होनी चाहिए, तब आप इसके लिए अप्लाई कर पाएंगे। वहीं बात करें वेतन के बारे में, तो 27,500 रुपये का जो है प्रति माह आपको जो है वेतन यहाँ पर देखने को मिलेगा। अगली जो यहाँ पर पोस्ट बताई गई है टीजीटी ट्रेंड ग्रेजुएट टीचरों की, तो अलग अलग सब्जेक्ट जितने भी यहाँ पर टीजीटी के सब्जेक्ट हैं उनके बारे में बताया गया है। तो जो भी अभ्यर्थी टीजीटी के लिए अप्लाई करना चाहते हैं उनके पास जो है यहाँ पर बैचलर डिग्री बताया गया है, बैचलर डिग्री होना चाहिए यहाँ पर 50% अंकों के साथ, तब आप अप्लाई कर पाएंगे। और साथ ही साथ यहाँ पर बताया गया है कि आपके पास बीएड की डिग्री होनी चाहिए और आपने सी सेट परीक्षा पास कर लिया है तब आप इसके लिए अप्लाई कर पाएंगे। वहीं बात करें वेतन के बारे में, तो 26,250 रुपये का मासिक वेतन यहाँ पर देखने को मिलेगा।
अगली जो यहाँ पर पद निकाली गई है पीआरटी प्राइमरी टीचर के लिए यहाँ पर भर्ती निकाली गई है, सभी विषयों के लिए यहाँ पर निकाली गई है। बात करें क्वालिफिकेशन की तो केवल बारहवीं कक्षा पास यहाँ पर मांगी गई है। पचास परसेंट अंकों के साथ अगर आप बारहवीं कक्षा पास हैं, साथ ही साथ यहाँ पर आपने सी टेट परीक्षा पास कर लिया है, आप इसके लिए अप्लाई कर पाएंगे। इक्कीस हजार दो सौ पचास रुपये का प्रतिमाह वेतन दिया जाएगा। अगली पद यहाँ पर निकाली गई है स्टाफ नर्स की। स्टाफ नर्स की जो भी भर्ती की जाएगी इसके लिए बता दें आपके पास नर्सिंग की डिग्री होनी चाहिए या फिर नर्सिंग के अंतर्गत आपने डिप्लोमा किया हुआ है तब आप इसके लिए अप्लाई कर पाएंगे। सात सौ पचास रुपये का प्रति दिवस के तौर पर जो है आपको वेतन यहाँ पर दिया जाएगा। अगली पोस्ट निकाली गई है खेल प्रशिक्षक की, अर्थात स्पोर्ट कोच की। इसके लिए बता दें अलग अलग खेल के बारे में जानकारी दिया गया है। शूटिंग, हैंडबॉल के अंतर्गत यहाँ पर दो खेलों को बताया गया है। इसी खेल के अंतर्गत जो है आपके पास डिग्रियां हैं तब आप इसके लिए अप्लाई कर पाएंगे, या फिर संस्थान में बीपीएड की या फिर एमपीएड की जो है आपके पास डिग्री है आप इसके लिए अप्लाई कर पाएंगे। इक्कीस हजार दो सौ पचास रुपये का प्रतिमाह वेतन दिया जाएगा। अगली पोस्ट यहाँ पर निकाली गई है कंप्यूटर अनुदेशक की। इसमें बता दें आपके पास अलग अलग तरह की डिग्री के बारे में बताया गया है। अगर आपके पास बीएससी कंप्यूटर साइंस की डिग्री है आप अप्लाई कर पाएंगे। आपके आपने बीसीए किया है आप इसके लिए अप्लाई कर पाएंगे। बीटेक या फिर बीई की डिग्री है तो भी आप अप्लाई कर पाएंगे, या फिर आपके पास पीजीडीसीए की डिग्री है तब भी आप इसके लिए अप्लाई कर पाएंगे। छब्बीस हजार दो सौ पचास रुपये का प्रति माह आपको वेतन यहाँ पर दिया जाएगा। अगली यहाँ पर पद निकाली गई है विशेष शिक्षक स्पेशल एजुकेटर की। स्पेशल एजुकेटर की जो भी भर्ती होगी टेन प्लस टू के आधार पर यहाँ पर की जाएगी। साथ ही साथ आपके पास बीएड की डिग्री है तब आप इसके लिए अप्लाई कर पाएंगे। इक्कीस हजार दो सौ पचास रुपये का प्रति माह जो है वेतन दिया जाएगा। बता दें दो विद्यालयों के अंतर्गत जब भी भर्ती की जाएगी इसके लिए जो है बता दें आवेदन प्रस्तुत करने के लिए आपको केंद्रीय विद्यालय धमतरी में जो है साढ़े आठ बजे से लेकर के साढ़े दस बजे के बीच में उपस्थित होना होगा और अपना जो है पंजीयन कराना होगा। आप एक से ज़्यादा आवेदन भी प्रस्तुत कर सकते हैं। आपको अलग अलग जो है आवेदन यहाँ पर करने होंगे। अगर आप एक से ज़्यादा आवेदन प्रस्तुत करते हैं तो कुछ पदों के लिए जो है यहाँ पर सीसेट परीक्षा पास मांगा गया है, उसके लिए यहाँ पर अनिवार्य किया गया है। साथ ही साथ यहाँ पर ये बताया गया है कि आपको दैनिक भत्ता जो है यहाँ पर नहीं दिया जाएगा। जब साक्षात्कार का आयोजन किया जाएगा तो उसके लिए जो है यात्रा भत्ता या फिर दैनिक भत्ता जो है नहीं दिया जाएगा। वहीं बात करें उम्र सीमा के बारे में तो अठारह से लेकर के पैंसठ वर्ष के अभ्यर्थी इसके लिए आवेदन प्रस्तुत कर सकते हैं। साथ ही साथ यहाँ पर आवेदन पत्र के बारे में जानकारी दी गई है कि जो भी अभ्यर्थी इन पद के लिए आवेदन प्रस्तुत करना चाहते हैं इस आवेदन पत्र को अच्छे से भर करके, प्रारूप को अच्छे से भर करके इस भर्ती प्रक्रिया का लाभ उठा सकते हैं। हमारे टेलीग्राम चैनल में आपको आवेदन पत्र का प्रारूप जो है आपको मिल जाएगा, जहां से डाउनलोड करके उसे भर करके आप इस भर्ती प्रक्रिया का लाभ उठा सकते हैं। तो ये थी जानकारी केंद्रीय विद्यालय धमतरी और केंद्रीय विद्यालय कुरुद के अंतर्गत निकाली गई भर्ती प्रक्रिया के बारे में। दो मार्च और पाँच मार्च को यहाँ पर संविदा शिक्षकों की भर्तियां की जाएंगी, जिसमें उपस्थित होकर के आप इस भर्ती प्रक्रिया का लाभ उठा सकते हैं। वीडियो से जुड़ी किसी तरह के आपके कुछ प्रश्न हैं कमेंट में जरूर बताइए। वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक करिए। हम आपसे मिलते हैं एक नई वीडियो में नई जानकारी के साथ। वीडियो पूरा देखने के लिए आपका तहे दिल से धन्यवाद।